नमस्ते, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। तो यहाँ पर मैं कर रही हूँ थोड़ी सी मठरी बनाने की तैयारी और उससे पहले मैं गई थी अपने बगीचे में, जहाँ पर मैंने खुदाई करके थोड़ी सी धनिया बो दी है और थोड़ा सा कुछ इस तरीके का बोया है। तो यहाँ पर मैंने दो कप आटा लिया है, मैं कुछ मीठा भी बना रही हूँ उसके साथ ही, मठरी के साथ ही। और उसमें मैंने थोड़ा सा यहाँ पे मैदा डाला है, मतलब दो कप यहाँ पर अगर मैंने आटा डाला है तो यहाँ पे एक कप मैंने मैदा डाला है और दो चम्मच सूजी डाली है। और मैं इसको गुड़ से तैयार करने वाली हूँ क्योंकि गुड़ रखा रखा घर पर ख़राब हो जाएगा, क्योंकि ये बिल्कुल पतला वाला है। अगर वैसा होता तो ख़त्म हो जाता, पर ये वाला कोई नहीं खाता है, तो मैं सोच रही हूँ इसको यहाँ पर यूज कर लिया जाए। उसके बाद मोयन के लिए मैंने थोड़ा सा घी डाल दिया था और थोड़ा सा अजवाइन डाल दिया था। अब इसका सख्त आटा हम लगा लेंगे और इसका तो कलर ही ऐसा लग रहा है बिल्कुल हलवे की तरह। तो इसको मैं यहाँ पर बिस्किट की तरह काट रही हूँ और थोड़ी देर रख देंगे और उसके बाद हम इसे यहाँ पर फ्राई करेंगे। तो तेल गरम हो चुका है, अब इसमें हम फ्राई करेंगे और आंच थोड़ी सी धीमी कर देंगे क्योंकि तेज़ आंच में ये पकेंगे नहीं अंदर से, और धीमी आंच में भी क्या होता है कि ये बिल्कुल फूट भी जाते हैं, इसलिए यहाँ पे आंच का बहुत ही ख्याल रखना पड़ता है। और इसमें मैंने गुड़ डाला था ना, इसकी वजह से ये हल्के से ब्लैक कलर के हो गए, पर खाने में उतने अच्छे स्वादिष्ट बने हुए हैं और एकदम करारे भी। फिर उसके साथ ही मैंने सोचा मटरी भी बना ली जाए, क्योंकि सिया को टिफ़िन में भी मेरे को स्कूल के बच्चों के लिए उसको देना था। तो यहाँ पर मैंने थोड़ी सी कलौंजी डाल दी है मैदा में और थोड़ा सा मोयन और नमक, इसका यहाँ पर सख्त डो लगा लिया है। और थोड़ा सा मैं क्रंचीनेस के लिए यहाँ पर घी में थोड़ा सा मैदा मिला लिया था और उसका पेस्ट मैं लगाऊंगी यहाँ पे।
तो यहाँ पर मैं सोची थोड़े से दूसरे तरीके से बना लिया जाए। तो यहाँ पर मैंने लगा लिया है। उसके बाद इस तरह से लंबे लंबे कट कर लिए हैं। लंबे लंबे कट करने के बाद हम इसको इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे। अगर ये चिपके ना तो आप हल्का सा इनमें चिपकाने के लिए पानी लगा सकते हैं, जिससे कि ये बिखरेंगे नहीं, बाद में खुलेंगे नहीं। तो यहाँ पर मैंने बना लिए हैं और तेल भी गर्म हो चुका है। आँच मैंने बिल्कुल धीमी कर दी है अब, नहीं तो ये सारे फूल जाएंगे और जो हमने इसको पट्टी की तरफ बांध के रखा है वो सब खुल जाएगा। तो यहाँ पर दूसरा रोट भी मैंने तैयार कर लिया है और वहाँ पर मेरे फ्राई हो रहे हैं। तो इस तरीके से मैं यहाँ पर फ्राई कर रही हूँ। आँच बिल्कुल धीमी कर दी है इस टाइम पे और फटाफट से हम इनको बना लेते हैं। और साथ साथ में ही दूसरा जो डोका मैंने बनाया था वो भी मैंने बना लिया है। तो दो बार मैंने डो लेके ये तैयार किए थे और देखिए फिर उसके बाद मैंने सोचा कि ये तो बहुत ही कम बनने वाले हैं, क्यों ना आप पतले पतले वाले बना लीजिए, वो ज़्यादा क्रंची भी होते हैं और ज़्यादा अच्छे भी लगते हैं मेरे को। तो बच्चे सॉस के साथ उसको खा लेते हैं, तो मैंने सोचा कि वैसे बना लेती हूँ और वो एक साथ काफ़ी ज़्यादा भी बन जाते हैं और ये तो थोड़े थोड़े ही बन रहे थे। तो फिर मैंने इस तरह से पतला पतला काट लिया था और थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगता है। बाद में मैंने थोड़ी सी आँच यहाँ पर तेज़ कर दी है क्योंकि बहुत देर हो गई थी कम आंच में, तो वो हो नहीं रहे थे। तो फिर मैंने थोड़े से तेज़ आँच करी और तेल को गर्म किया। फिर उसके बाद बाद में जब हम डालेंगे तो धीमी कर देंगे, जिससे कि जले ना और कलर अच्छा भी आए। जल जाता है तो कलर अच्छा नहीं आता। तो इसको निकाल लेते हैं। उसके बाद मैंने ये पतले काटे हुए वाले डाल दिए थे और ये तो एकदम से बन भी जाते हैं। तो और एकदम से बन भी जाते हैं और एक साथ में बहुत सारे बन भी जाते हैं। तो देखिए एक साथ बहुत सारे बन भी गए हैं ये और ये फ्राई भी जल्दी हो जाते हैं, थोड़े से मोटे मोटे से बन जाते हैं। तो इनको निकाल लेंगे फ्राई होने के बाद। तो यहाँ पर देखिए दिवाली के लिए बनाएँ, चाहे आप किसी भी ओकेशन में बनाएं, आपके लिए अच्छे रहते हैं मठरी। तो यहाँ पर जो मैंने पतले वाले बनाए थे वो ज़्यादा बने और जो इस तरीके से बनाए थे वो कम बने और बिस्किट भी मैंने यहाँ पर बना लिए हैं। तो अगर आपको रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। और देखिए ये एकदम कुरकुरे बने हैं, मैं तोड़ के भी दिखाती हूँ। एकदम खस्ता बनते हैं, बाहर से लो तो उसमें ऑयल ज़्यादा होता है, घर पर आप ऑयल कम डाल सकते हो और मीठा कम डाल सकते हो और बना सकते हो। तो यहाँ पर मैंने बना के रख लिए हैं और थोड़े से मैं सिया के टिफ़िन में बच्चों के लिए दूँगी और थोड़ा सा घर के लिए हो जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।